शहर के काशीराम अस्पताल में करीब पचास से ज्यादा एम्बुलेंस खस्ता हाल में पिछले एक साल से ज्यादा समय से खड़ी हुई है। इनमें से कुछ तो कबाड़ बन गई है। इस गर्मी और बारिश के मौसम में जब संक्रमण रोग का खतरा सबसे ज्यादा रहता है, तब मरीजों को एम्बुलेंस की सुविधा नहीं मिल पाती। पिछले साल भी इसी मौसम में शहर में कई लोगों की जान एम्बुलेंस न मिलने की वजह से हुई थी। इस मामले में सोमवार को समाजवादी पार्टी ने ट्वीट करते हुए सीधे स्वास्थ्य महकमे पर सवाल खड़े कर दिए। समाजवादी पार्टी का ट्वीट कर सीधे प्रदेश सरकार पर निशाना साधते हुए लिखा कि प्रदेश में धूल फांक रही एम्बुलेंस सेवा, गरीब जनता एम्बुलेंस की कमी के कारण अपनी जान गंवा रही है और एम्बुलेंस खराब खड़ी हुई है। तो वहीं स्वास्थ्य विभाग का नाकारापन उजागर, सरकार बेखबर, शर्म करो निकम्मी भाजपा सरकार। इस ट्वीट के बाद भी स्वास्थ्य विभाग हाथ पर हाथ धरे बैठा रहा। तो वहीं इस ट्वीट को एक सौ तीस लोगों ने रीट्वीट किया है। आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी का निशाना सीधे उप मुख्यमंत्री और प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री ब्रजेश पाठक पर है, क्योंकि अभी हाल में ही स्वास्थ्य विभाग पर हुए तबादले को लेकर उप मुख्यमंत्री से नाराजगी जताई थी। आपको बता दें कि शहर की आबादी करीब चौवन लाख है। इतनी बड़ी आबादी के शहर में सिर्फ इक्यासी एम्बुलेंस स्वास्थ्य विभाग द्वारा तैनात की गई है। इसके अलावा इन बहत्तर एम्बुलेंस में से भी कई गाड़ियां आए दिन खराब रहती हैं, जिसकी वजह से समय रहते मरीजों को इस सुविधा से वंचित रहना पड़ता है। कई मामले में तो कई मरीजों की मौत एम्बुलेंस का इंतजार करते ही हो जाती है। Bureau report, I P N.